नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों आज मैं आपको कुछ ऐसे कीटनाशक के बारे में बताऊंगा जो आपकी फसल से जितनी भी प्रकार की इल्लियाँ है, gulabi sundi है, तना छेदक है, फल छेदक है, बॉलवर्म्स है, सभी को कंट्रोल कर सकता है। और ये सारी दवाई एक से बढ़ के एक है। किसान भाई, फसलों में इल्ली कैंसर की तरह होती है जो किसी भी फसल को बर्बाद कर सकती है अगर समय रहते सही दवाई का सही तरीके से प्रयोग ना किया जाए तो। इसीलिए जब भी फसलों में इल्लियों का या रसचूसक कोई भी कीटों का प्रकोप होता है तो आप तुरंत बाज़ार से तरह तरह की कीटनाशक खरीद के अपने फसलों में प्रयोग करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपको उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता है। इसके कई कारण हो सकता है। हो सकता है कि आपको पता नहीं कि कब और कितने मात्रा में इसको डालना है, और ऐसा भी हो सकता है कि जिस कीट को आप अपने फसलों में प्रयोग करते हैं वो असल में इल्लियों के लिए बनी ही ना हो। तो इसीलिए मैं आपको आज छः ऐसे कीटनाशक के बारे में बताऊंगा जो आपको इल्लियों से, रसचूसक कीटों से आपके फसल में आपको पूरी तरह से नियंत्रण दे सकता है। इनमें से तीन सस्ती वाली दवाई है और तीन महंगी दवाई है। तो इसीलिए वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको इन सारी दवाइयों के बारे में सच्ची और पूरी जानकारी मिल सके। और जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर बगल वाली बेल की घंटी भी दबा दे ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। किसान भाइयों, पहले बात कर लेते हैं इस लिस्ट में जो तीन सस्ती दवाई है उनके बारे में। तो इसमें सस्ती दवाइयों में से पहले नंबर पर है सुमिटोमो का डैनिटॉल। इसमें जो है फेनप्रोपैथ्रिन दस परसेंट इसी फॉर्मुलेशन में आपको देखने को मिलेगा। ये आपको सभी प्रकार के इल्लियों पे एक अच्छा रिजल्ट लाके दे सकता है। और इसकी जो डोज है, आप किसान भाई एक लीटर पानी में दो से अढ़ाई एम एल डोज इसकी रख सकते हैं। किसान भाइयों, gulabi sundi पे इसका बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट है। अगर आपके फसल में gulabi sundi है तो ज़रूर आप danitol का एक बार प्रयोग करके देख सकते हैं। काफ़ी सस्ता है तो आप कर ही सकते हैं। किसान भाइयों, हमारे इस लिस्ट में दूसरे नंबर पे जो कीटनाशक है ये है emamectin benzoate five percent S G formulation वाली। ये आपको बाज़ार में बहुत सारी कंपनियों का देखने को मिलेगा। आप किसी भी एक कंपनी का ले सकते हैं और आपको डोज प्रति 15 लीटर पानी के टंकी में 10 ग्राम रखनी है। ये दानेदार आपको देखने को मिलेगा। और इस लिस्ट में तीसरे नंबर पे जो कीटनाशक है उसका नाम है एलिका। इसमें दो टेक्निकल आपको देखने को मिलेगा। पहला थाइमोक्थोजम बारह दशमलव छः परसेंट और इसमें दूसरा जो टेक्निकल आपको मिलेगा वो है लेमडा साइलोथ्रिन नौ दशमलव पाँच परसेंट अस्सी फॉर्मुलेशन में। ये भी सस्ता है तो आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। अब हमारी लिस्ट की महंगी दवाइयों के बारे में बात करें, जहाँ पे अगर आपके फसलों में इल्लियों का प्रकोप बहुत ज़्यादा है, हैवी प्रकोप है, तो आप इन महंगी कीटनाशकों का प्रयोग कर सकते हैं। इससे आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और इस लिस्ट में पहले नंबर पे जो है यह है Deligate. इसका जो डोज है आपको 20 एम एल प्रति 15 लीटर पानी की टंकी में रखनी है। इसका जो टेक्निकल है वो है स्पाइनोटोरम 120 एससी फॉर्मुलेशन में आपको देखने को मिलेगा। और इस लिस्ट की दूसरे नंबर पे जो कीटनाशक है ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट इल्लियों पे, रसचूसक कीटों पे ला के देता है किसान भाइयों। और इसका नाम है Barazaide. ये अदामा कंपनी की है और इसमें भी आपको दो टेक्निकल देखने को मिलेगा। पहला इसमें नुवालोरन पाँच दशमलव पच्चीस परसेंट और दूसरा आपको इमामेक्टिन बेंजोएट देखने को मिलेगा जीरो दशमलव नौ परसेंट एस सी फॉर्मुलेशन में।
ये आपको मिलेगा और ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको दे सकता है। और Barazaide की डोज आपको 15 लीटर पानी की टंकी में 40 एम एल रखनी है, जिससे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। किसान भाइयों, इस लिस्ट की तीसरी और इस वीडियो की आखिरी कीटनाशक के बारे में बताने से पहले आपको कहना चाहूँगा, ये जितनी भी कीटनाशकों के बारे में इस वीडियो में आपको बताया गया है, ये सभी कीटनाशक आपको इल्लियाँ, फल छेदक, दाना छेदक, रस चूसक, gulabi sundi और बहुत सारे बॉलवर्म जैसे American bollworm, cotton bollworm, इन सभी कीटों पे आपको अच्छा नियंत्रण दे सकता है। चलिए अब जान लेते हैं आखिरी कीटनाशक के बारे में। तो ये कीटनाशक है कोराजेन। कोराजेन में क्लोरेंटानिलीप्रोल 18.5% आपको देखने को मिलेगा एससी फॉर्मुलेशन में, और इसकी जो डोज है आपको 6 एम एल प्रति 15 लीटर पानी की टंकी में रखनी है और इससे आपको स्प्रे कर देनी है। उम्मीद है ये सारी जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और किसान भाइयों के साथ शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।